हेलो स्टूडेंट्स तो हम पाठ पढ़ रहे थे जब भोला राम ने पंप लगाया। तो अब तक जो हम पढ़ चुके थे कि भोला राम खेतों की सिंचाई के लिए पाँच हॉर्स पावर का पंप लगाना चाहता था। उसके शुभचिंतकों ने उसको समझाया था कि बेवजह मुसीबत में मत पड़ो, ठीक है? तो लेकिन उसने, भोला राम ने उनकी बात न मानते हुए बड़े नियम के साथ पंप लगाने की पंप लगाना चाहा। जैसे ही वो पहली बार, पहले ही दफ्तर पहुँचता है बिजली साहब के पास तो बिजली साहब दरख्वास्त की हर एक तय को आहिस्ता आहिस्ता खोलते हैं ताकि उसमें कुछ हो तो वो गिर ना जाए। अब ये कुछ क्या था? ये तो आप समझ ही रहे हैं ना। कुछ क्या था? यानी कि कुछ पैसे वैसे हों तो कहीं गिर ना जाए। लेकिन जब उन्होंने देखा कि फ़ाइल में कुछ नहीं है ऐसा तो उन्होंने उसके काम को टालने के लिए अनेक प्रकार के प्रश्न करना शुरू किए और उसको इतने प्रश्न किए, इतने प्रश्न करने के बाद उसको कहाँ भेज दिया? उसको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लाने के लिए भेजा। ठीक है, नहीं उसको वहाँ पे भेजा उसने पटवारी के पास कि जाओ भूस्वामी से आप ज़मीन के कागज़ लेके आओ, है ना, कि ज़मीन किसकी है, ये क्या है, सौ सवाल उन्होंने पूछे। फिर वहाँ से भी जब वो पूरी भागदौड़ करके वहाँ से लेकर आया पटवारी के पास से कागजात वगैरह तो भी उन्होंने उसको पहचानने से इनकार किया। और जब उसने याद दिलाया कि मैं कौन हूँ तो उसके बाद भी उन्होंने उसको कहा कि पंप लगाना है, पानी कहाँ से लोगे, पानी नदी से लेना है तो नदी किसकी है। बेचारा भाग दौड़ करता पूछता हुआ जंगल साहब के पास पहुँचा, उससे पूछा कि नदी किसकी है, तो जंगल साहब ने जो जवाब दिया, इसको भी आप अंडरलाइन करेंगे, तो जंगल साहब ने जो जवाब दिया कि कोई नदी वदी हमारे अंडर में नहीं आती है। तो यहाँ भी आप देख सकते हैं कि किस तरह भ्रष्टाचार है। हमें जंगल काटने से ही फुर्सत नहीं है, यानी जंगल साहब है, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के हैं, तो हमें जंगल काटने से फुर्सत नहीं है। नदी का हिसाब लगाने कहाँ जाएँगे? अरे नदी हमारी होती तो अब तक केवल रिकॉर्ड में दिखाई देती, वास्तविकता में पेड़ों की तरह कब की साफ हो गई होती। नदी पहाड़ से निकल कर आती है, जाओ खनिज विभाग वालों से पता करो। अब उसको खनिज विभाग वालों के पास भेज दिया गया। अब देखिए भोला राम जी अब कहाँ गए? तो भोला राम भागा भागा खनिज विभाग पहुँचा।
खनिज साहब ने कहा, क्या हमें मूर्ख समझता है? सरकारी कुर्सी पर बैठे हैं, कोई खास नहीं छील रहे हैं। अगर नदी खनिज विभाग में आती तो हम अभी उसकी बूंद बूंद रॉयल्टी पर उठा देते। देखिए, वो भी इसकी बूंद बूंद भी नहीं छोड़ते। अगर उनके अंडर आती तो यहाँ भी भ्रष्टाचार, जिस भी, जहाँ भी वो जा रहे हैं, जिस भी डिपार्टमेंट में जा रहे हैं, वहीं भ्रष्टाचार देखने को मिल रहा है। जाओ, ऐसी सब मलाई का काम राजस्व विभाग के अंडर में आता है। देखिए, राजस्व विभाग किसको कहते हैं? देखो, भूमि आदि का वह कर जो सरकार को दिया जाता है, टैक्स पे करते हैं तो उनके अंडर आता है, वहाँ पे जाइए। अब उसको राजस्व विभाग में भेज दिया। भोलाराम तुरंत तहसीलदार शरणम गच्छामि हुआ, मतलब तहसीलदार के पास चला गया। शरणम गच्छामि, देखिए शरण में जाना, तो वहाँ पे चला गया। उसने अपनी व्यथा, व्यथा यानी दुख, तहसीलदार साहब से सुनाई। उसने अपनी व्यथा, अपनी पीड़ा। तहसीलदार साहब ने कहा, राजस्व विभाग तो ठोस धरातल वाला विभाग है, नदी का हमसे क्या संबंध? नदी तो तरल है ना, ये तो ठोस धरातल वाला विभाग है, तो नदी का हमसे क्या संबंध? परेशान भोलाराम ने जवाब दिया, बहती नदी में हाथ धोना भी तो आपके भाग्य में ही बदा है हुजूर। तहसीलदार ने भोलाराम को घूर कर देखा, लेकिन भोलाराम ने परवाह न करते हुए कहा, नदी में साग सब्जी फल बोने का ठेका भी आप ही देते हैं। सरकारी टैक्स की वसूली कर बिना रसीद काटे ही, ठीक है, सरकारी टैक्स की वसूली करे बिना रसीद काटे ही यह सब हो जाता है। ज़रूर नदी आपके ही अंडर में आती होगी। अब उसको भी धीरे धीरे अब उसको भी गुस्सा आने लगा है कि इतनी भागदौड़ केवल एक पाँच हॉर्स पावर का पंप लगाना है। तहसीलदार ने स्थिति को स्पष्ट समझ समझ लेने के इरादे से पूछा, यह नदी बहकर सीधे समुद्र में मिल जाती है या बीच में कहीं गुम हो जाती है? भोलाराम ने बताया, हुजूर, आगे जाकर सिंचाई वालों ने इस नदी पर बाँध बना दिया है। यह सुनकर तहसीलदार का नियम मोह जाग उठा।
अब यहाँ भी देखो व्यंग्य किया गया ना, नियम मोह जाग उठा। कौन कितने नियम से कार्य कर रहा है, ये तो आप देखते ही आ रहे हैं, सुनते ही आ रहे हैं, पढ़ भी रहे हैं, क्या कार्य कर रहे हैं, कौन सा विभाग ठीक से कार्य कर रहा है। बोले, यदि तुम्हें पंप का कनेक्शन मिल जाएगा तो आगे बाँध में पानी कम हो जाएगा। लाखों करोड़ों रुपयों की लागत से बना बाँध बेकार हो जाएगा। लो जी, बाँध में से यदि पानी निकाल भी लिया तो उसका क्या घटेगा? लेकिन जहाँ नहीं काम करना है तो वहाँ बेफजूल की बातें या बेफजूल के प्रश्न या ऐसे ही जवाब देकर काम को टाला जाता है। भोला राम ने समझाया, लेकिन पाँच हॉर्स पावर के पंप से इतने बड़े बाँध को क्या फ़र्क पड़ जाएगा सरकार? तहसीलदार ने कहा, फ़र्क पड़े या ना न पड़े, यह नियम का सवाल है। काम भले ही देर से हो, लेकिन पुख्ता होना चाहिए। ठीक है, पुख्ता यानी पक्का। ठीक है, चलो देर से होगा आपका काम, लेकिन पक्का होगा। जाओ, पहले सिंचाई विभाग से लिखवा कर लाओ कि पाँच एचपी का, यानी पाँच हॉर्स पावर का पंप चलाने से उनके बाँध को कोई नुकसान नहीं होगा। बड़े हैरान परेशान बेचारा भोला राम सरकारी नियमों के प्रति भोला राम नतमस्तक हो उठा। उसने सिर ही अपना कालिया नतमस्तक सिर झुकाना। काम देर से हो, इतनी देर से हो कि उसकी आवश्यकता ही समाप्त हो जाए। भी इतनी देर? सरकारी कामकाज में इतनी देर कि उसकी आवश्यकता ही समाप्त हो जाए। लेकिन काम पुख्ता होने का विश्वास बना रहे, यही है सरकारी नियम। धन्य है सरकार और धन्य है तुम्हारा सरकारी नियम। कितना परेशान भोला राम नतमस्तक हो गया इन सरकारी कर्मचारियों के आगे, इन सरकारी विभागों के आगे कि इतनी भी क्या देरी कि उस चीज़ की आवश्यकता ही ख़त्म हो जाए, है ना? कि जब ज़रूरत है तब तो हो नहीं रहा है काम, जब बेचारी ज़रूरत ही नहीं होगी, जब समय ही निकल जाएगा, फिर उसके बाद वो काम होने से क्या फ़ायदा। तो ये है सरकारी विभाग के कार्य जिस पर लेखक ने व्यंग्य किया है। हर जगह भ्रष्टाचार, काम को अड़ाने के सौ बहाने, तरीके कहीं से भी खोज निकाले जाते हैं, लेकिन वहीं कहीं पर पैसे दे दिए जाए तो काम फटाफट होता है। नीचे दबी फाइल भी सबसे ऊपर आकर उसका काम होना शुरू हो जाता है। ये है सरकारी नियम। तो चलिए आज के लिए इतना ही।
अगले वीडियो में मिलेंगे। आगे भोलाराम ने अब क्या किया, क्योंकि सरकारी नियमों के प्रति तो भोलाराम नतमस्तक हो गया, अब उसके मन में क्या विचार आया, क्या करेगा। तब तक के लिए आपने जितना पाठ पढ़ा है वो पढ़ेंगे, प्रश्न निर्माण करेंगे, प्रश्नों के उत्तर खोजेंगे। Till then bye and thank you.